सो देखिए, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अर्थ के पास अपना खुद का एक एटमॉस्फेयर है, लेकिन moon के पास अपना खुद का एटमॉस्फेयर नहीं है। रीज़न क्या है? सो, आप देखते हैं this is the molecules of the gas काफ़ी दिखाई दे रहे हैं आपको सराउंडिंग में, लेकिन वहीं हम moon की तरफ देखते तो हमें ऐसा कुछ भी एटमॉस्फेयर नज़र नहीं आता। उसका अगर हम रीज़न देखें, मास और साइज़ के हिसाब से अगर हम देखें तो moon बहुत छोटा है, अर्थ उसके कंपेयर में बहुत बड़ा है। लेकिन अगर हम अर्थ की एस्केप वेलोसिटी ध्यान से देखें तो वो है 11.2 किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से। ओके, उस कंपेयर में अगर हम देखते हैं एस्केप स्पीड वेलोसिटी वो moon की, तो हम देखें उसके कंपेयर में वो क्या है, बहुत कम है। अब अगर हम बात करें स्पीड ऑफ एटमॉस्फेरिक गैसेस की, जितनी भी गैसेस आप देख रहे हैं एटमॉस्फेरिक गैसेस, वो कभी भी इस इससे ज़्यादा स्पीड उनमें एग्जिस्ट ही नहीं होती है। हम अर्थ के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। 11.2 किलोमीटर पर सेकंड किसी भी गैसेस की स्पीड होती ही नहीं है। इस कारण से वो कभी भी अर्थ सरफेस को छोड़ के नहीं जा पाती है, अर्थ सरफेस और उसके ग्रेविटेशन पुल के बीच में ही मूव करती रहती है। मगर आप देखें ध्यान से तो moon के अंदर इस प्रकार से कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि इसका जो खुद का वेलोसिटी होता है वो 2.37 किलोमीटर पर सेकंड होता है और ईजीली यहाँ से एटमॉस्फेरिक गैसेस इसको छोड़ के बाहर निकल जाती हैं। इसलिए आप देखेंगे moon के चारों तरफ आपको कोई एटमॉस्फेयर नज़र नहीं आता, जबकि आप अर्थ के चारों ओर देखते हैं तो एटमॉस्फेयर, और उसका बेसिक रीज़न क्या है, ओनली फॉर एस्केप वेलोसिटी।